इस गोड़ में आपका स्वागत स्वास्चे समन्दी चर्चा में हैं आज मकर सक्रांती मकर सक्रांती बहुत बड़ा त्वहार है अगर इसको सही तरीके से मना है आज के दिन सूर्य अपनी खासकती वीडियों को समपन करता है और उसकी किरिने मनुष्य प्राणी मातर के लिए लाब दाइक आज मैं आपको नुस्का देता हूँ जो हर तरकी जो से की प्रॉब्लम है ताकत का काम होना और जितनी भी प्रॉब्लम है कमजोरी और तो इसको बना लें इसमें कोई महिंगा आइटम नहीं हर आदमी इसको अपने गर पे बना सकता है और इसको परियोग कर सकता है सिको यूई ताकत तो वापस लोटेगी चेरे पे रोना काईगी भूख अच्छी लगेगी और इसके साथ साथ आपको अपने आप में सकती साली इस नुस्के को डाइबिटीज पेसेंट ले सकता है इस नुस्के को जिनकी बाइपास हुई है ले सकते हैं इस नुस्के को ब्लेड पेसर का रोगी आई ब्लेड पेसर का ले सकता है तो सबसे पहले में कंटेंस बताता हूं आमले का रस सो गराम अभी ग्राप्टेट आमले बड़े बड़े आ रहे हैं इतने आ रहे कि लेवाली नहीं कोई आमले का रस सो ग्राम कच्ची हल्दी का रस सो ग्राम अद्रक का रस सो ग्राम और लसुन का रस सो ग्राम इस चारों चीज़ें सब्जी मंडी में अभी आपको ताजा मिलेगी तो इनका आप रस नह निकालें पहले आप जो चीज मैं बताता हूँ उनको तैयार करें ये 400 ग्राम यह हो गई है न आमला का रस 100 ग्राम और कच्ची हल्दी का रस 100 ग्राम अद्रक का रस 100 ग्राम और लसुन का रस 100 ग्राम 400 ग्राम आपको पहले क्या करना है वो बता देता हूं अस्वगंदा 50 ग्राम पिला सतावर 50 ग्राम बंग वस्म 20 गराम, जावित्री 20 गराम, जाइफल 15 गराम, कालिमिट्स 15 गराम, गोकरु 50 गराम, और बाउफली 50 गराम, और गिलोई सत्व 50 गराम, एक बार और, अस्वगंदा 50, फिला सतावर 50, बंग 50, जावित्री 50, जाइफल 15, कालिमिट्स 15, गोकरु 50, बाउफली 50, और गिलोई सत्व 50, अब देखिए, ये कुल कंटेंस तो 13 होते हैं, तो इस नुष्के का नाम हमने तेरवान नुष्का ताकत का दिया है, अब ये जो चीज़ें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, करीब आठ चीज़ें हैं, आठ या नो चीज़ें हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, हाँ, नो चीज़ें हैं, तो इन नो चीज़ें का आप साफ सफाई करके पाउडर बनाएं, ये पाउडर ब का रस और लसुन का रस सो सो ग्राम करके चार सो ग्राम यह रस निकाल लें और यह रस निकालने के बाद इस रस के अंदर यह तिन सो ग्राम पाउडर डालें और चपाती बनाने का जिस तरह आटा होता है उत सरह से उसको लोड लें अपने सामर्त अनुसार एक दो तिन ग्राम आप केसर जो डालने लाइक है वो बेबी चाप केसर डाल सकते हैं तो ये आपका नुस्का कमज़ोर आटे की तरह लोगने के बाद एक-एक मिली ग्राम की इसकी गोलियां बनाए तो डेट सो दिन की होई तो ये कोर्स हुआ दो आदमियों का 75 दिन एक आदमी ले दोनों समय और पिच्चोतर दिन दूसरा आदमी ले दोनों समय या आप इसका आदा करके बना लें अपने लिए 75 दिन की दवा एक गोली सुबह नास्ते के बाद उपर गाय का मिस्री मिलावा दूस्ट और एक गोली ये रात को सोती वागत उपर दो चुंकि एक गराम कि गोली कुछ बड़ी बन जाती है तो आप दो-दो गोली बना सकते हैं छोटी एक साथ ले सकते हैं या गोली को मुझ से तोड़ करके और फिर निगल लें ऐसा नहीं हो गोली के लें में भश जाए ये नुस्कार तेर्मा नुस्कार ताकत का ये इसके अंदर कोई भी चीज आपत्ती जनक नहीं इसके लेने से आपको से एक समन्ती सारी प्राबलम दूर होगी इसके अलावा जो इसमें आपको जो गुन मिलेंगे कोलेश्टर जिनका बढ़ावाय कम होगा जिनकी धमनियों में खून रुपता है वो पास होगा और आठरी जैज जो ब्लोकेड नहीं होगी ये ये चारों रसका ये काम है फिर इनके अंदर इनकी गुटाई होगी तो ये और ज्यादा 37 साली होगा अर्श्वगंदा आपकी ताकत को गिंड़ने देगा सतावर बंग बसम जावित्री जाइफल ये सारी चीजें हैं जो आपको ताकत देगी गोखरू इसलिए डाला गया कि पैसा आप कुल के आए और गिलोज सत्वे इसलिए डाला गया कि इसमें थोड़ी लसुन की कर मिशी रहती है तो गिलोज सत्वे उसको न्योटल कर देता है तो आप इसको बना लें एक के ग्राम की गोलियां और परहेज में तेज खटाई इमली याम का अचार निबू ये नहीं खाएं मास नहीं खाएं और बजार की तली बुनी चीजे नहीं खाएं इसका मैं पिक्चर आपको सामने कर रहता हूं अठाई को नहीं आयो को नहीं खाएं वीडियो चा लगे लाइक जरूर करें